7 मई 2008 में मुंबई में हुए नीरस ग्रोवर हत्याकांड से संसनी फैल गई थी एक प्रोडक्शन हाउस में काम करने वाले नीरच की हत्या करके शब को 300 टुकडों में काटकर जंगल में जला दिया गया था इसके हत्याकांड के आरोप में कन्नड फिल्म अभिनेत्री मारिया सुसी राज और उसके बॉयर फ्रेंड जेरों को पुलिस ने गिरफ्तार किया इसके बाद अदालती कार्यवाही शुरू हुई आज के क्राइम की कथा में सुनिये इसी संसनी खेश कतल की नेरस ग्रोवर टेलिविजन प्रोडक्शन फर्म सिनर्जी आड लाब्स में सीनियर एक्जीक्यूटिव था 2008 में उसकी पहचान कन्नड एक्ट्रेस मारिया सुसी राज से होती है मारिया मुंबई में अपना करियर बनाने के लिए आई थी नेरस ग्रोवर मारिया की मुंबई में काम दिलाने में मदद करता है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इसी दौरान उसे मारिया से प्यार हो जाता है हालां कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मारिया ने नीरच पर ध्यान नहीं दिया दोनों की दोस्ती मारिया के बॉयफ्रेंड जे रोम मैथ्यू को पसंद नहीं आई लिफ्टिनेंट एमिल जे रोम नौसेना के कोच्ची बेस में पोस्टेर थे दो महीने बाद दोनों की सगाई होने वाली थी मारिया और नीरज की दोस्ती इतनी गहरी हो गई कि मारिया ने ग्रोवर के फ्लैट पर कुछ दिन बिताए मारिया नए फ्लैट में शिफ्ट कर रही थी और नीरज उसकी मदद कर रहा था 6 मई 2008 को नीरज मारिया के धीरत सॉलिटेर स्थित अपार्टमेंट पहुँचा शाम को 7 बजे मारिया के पास जेरोम का फोन आया और उसे पीछे से किसी दूसरे आदमी की आवाज सुनाई दी मारिया ने जेरोम को बताया कि नीरज घर शिफ्ट करने में उसकी मदद कर रहा है लेकिन जेरोम मारिया को नीरज को रात में न रुकने को कहता है मारिया जेरोम की बात नहीं मानती है और नीरज रात में मारिया के फ्लैट पर ही रुखता है साथ मई 2008 को अपनी बेस को बिना सूचित किये जेरोम मुंबई स्थित मारिया के फ्लैट पहुचता है और सीधे बेडरूम में जाता है वो नीरज को देखकर आग बबूला हो जाता है दोनों में बहस होती है और फिर हाथा पाई जेरोम किचन से छुरी लेकर आता है और नीरज पर कई वार करता है कुछ ही देर में नीरज की मौत हो जाती है पुलिस के पास जाने के बजाए मारिया और जेरोम ने बाड़ी ठिकाने लगाने का प्लान बनाते हैं तक्रीबन 11 बजे मारिया पास के मौल जाती है और वहां से छुरी, परदे, चादरें और बैक्स खरीद कर लेकर आती है दोनों नीरज की डेड बॉडी को बाथरूम में ले जाते हैं और उसे 300 टुकडों में काटते हैं दोनों मारिया के दोस्त की गाड़ी में बैक्स लेकर मनोर की तरफ जाते हैं भायंदर में पेट्रोल की दो बोतले खरीदते हैं दोनों मनोर के पास जंगल में बैग स्फेंग कर आग लगा देते हैं मारिया और जेरोम उसी दिन रात के 9 बच कर 30 मिनट में वापस आते हैं मारिया और जेरोम ने सबूत मिटाने के लिए घर के परदे, बेडशीट और यहां तक की फिनीचर भी बदल डाले एक लोकल पेंटर को बुला कर घर की पुताई करवाई कुछ दिनों तक मारिया और जेरोम हत्या के सबूत मिटाते रहे नीरज का मोबाइल फोन मारिया ने अपने पास ही रख लिया नीरज के परिवार वाले और दोस्त उसका पता लगाने की कोशिश करते रहे जब नीरज की कोई खबर नहीं मिली तब उन्होंने मलाड पुलिस के पास गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्स करवाए मारिया भी नीरज के दोस्तों के साथ पुलिस स्टेशन गई मारिया इस केस में संदिग्ध थी क्योंकि नीरज आखिरी बार मारिया से ही मिलने गया था पुलिस पूछताच के दौरान मारिया बार-बार अपनी कहानी बदल रही थी लेकिन आखिर में उसने गुना कुबूल कर लिया पुलिस को वो उस जंगल में भी ले गई जहां नीरज की बाडी को जलाया गया था पुलिस को वहां इंसानी शरीर के अवशेश मिले जंगल में पुलिस को पसलिया पैर की हड़ी, खोपडी, चेन, जले हुए बैक के टुकड़े, आधा जला हुआ लाल रंग का कपड़ा, कुछ जले हुए बटन और सिक्के जैसे सबूत मिले मारिया के फ्लैट से पुलिस को खून के निशान, कुछ कपड़े और जूते मिले नेरज ग्रोवर मर्डर केस की जाच के दौरान पुलिस से कई चूक हुई नेरज की हत्या जिस छुरी से की गई थी, पुलिस वो ढूंड नहीं पाई बाद में कुछ छुरियां डियने जाच के लिए भीजी गई जिनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई आठ मई दो हजार आठ को पुलिस ने जेरों को पूछताच के लिए बुलाया उसने पुलिस से कहा कि वो ट्रेनिंग सेशन के लिए आया था, पुलिस ने इसकी जाच नहीं की 11 जुलाई 2011 को सतर न्याया लेने, जेरों को IPC धारा 304 के तहत गैर इराद्तन हत्या का दोशी पाया और 10 साल की सजा सुनाई मारिया को सबूत मिटाने के लिए 3 साल की सजा सुनाई गई, मारिया ट्रायल के दोरान 3 साल तक जेल में थी, इसलिए उसे बरी कर दिया गया मारिया पर 50,000 रुपए और जेरों पर 1,000,000 का जुर्माना लगाया गया धन्यवाद